Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का चैप्टर नंबर फोर और लेक्चर नंबर टू, जहां आज हम लोग पढ़ने वाले हैं hypnotics and sedative के बारे में, ठीक है ना, sedatives. ओके, तो स्टार्ट करते हैं, देखें जरा क्या है ये हमारे पास। तो शुरुआत करते हैं अपने डेफिनेशन से, हमेशा की तरह। तो क्या है डेफिनेशन, तो ध्यान देना, sedatives क्या होते हैं? A drug that subdues excitement. Subdues मतलब जो कम कर दे, क्या कर दे, कम कर दे। एक्साइटमेंट, जो हमारी एक्साइटमेंट, जो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं उसको कम कर दे। And calms the subject, calm मतलब शांत कर दे सब्जेक्ट को। ऐसा सब्जेक्ट कौन होगा? सब्जेक्ट इन द सेंस मरीज कौन होगा? जिसका दिमाग बहुत ज्यादा चल रहा है, सोच रहा बहुत ज्यादा, पागलपन सा चल रहा है, ठीक है ना। विदाउट इंड्यूसिंग स्लीप, मार्क करें इस बात को, यहां पर विदाउट इंड्यूसिंग, यहां पे नींद नहीं आएगी, विदाउट इंड्यूसिंग स्लीप नींद नहीं आएगी। दो यद्यपि ड्राउजीनेस मे बी प्रोड्यूस, हल्का हल्का जमाई सी आ सकती है, नींद जैसा लग सकता है बट नींद नहीं आएगी। Sedation refers to decreased responsiveness to stimulation. क्या हो गया? स्टिमुलेशन मतलब जो एक्साइटमेंट होती है उसके लिए हमारा रिस्पॉन्स कम हो जाएगा, डिक्रीज कर जाएगा। Is associated with some decrease in, और ये और किसके साथ एसोसिएटेड है? डिक्रीज क्या हो, क्या हो जाएगा? अलर्टनेस, हम जो अलर्ट रहते हैं वो कम हो जाएगा। आइडिएशन, आइडिया, थॉट्स आने बंद हो जाएंगे, और हमारी मोटर एक्टिविटी, एक्टिविटी भी क्या कर जाएगी? डिक्रीज कर जाएगी। ये सब जो हम लोग फटाफट हाथ चलाते हैं मोटर एक्टिविटी, ठीक है ना, वो हमारी क्या कर जाएगी? डिक्रीज कर जाएगी। ओवरऑल क्या कहानी है यहाँ पर, जो इंसान बहुत ज्यादा सोच रहा है, बेचैन है, परेशान है, एक तरह चिंता से घिरा पड़ा है, उसको दे दो, वो शांत हो जाएगा। सीधी सी बात ये है, ठीक है। ये तो होगी एक बात, ठीक है। अब आता है hypnotics. अब hypnotics का मतलब हिप्नोटिज्म नहीं होता है, बिल्कुल ध्यान रखें इस बात को। A drug that induces and और मेंटेन स्लीप, ये वाली जो ड्रग है hypnotics, ये सुला देती है। कैसे याद रखोगे? हिप्नोटिज्म में क्या होता है, आदमी सो जाता है, बट ये हिप्नोटिज्म नहीं है। याद रखने का तरीका बता रहा हूं। हिप्नोटिज्म में क्या होता है, आंखें बंद हो जाती हैं, यानी कि hypnotics खाकर भी आदमी सो जाता है। यानी कि यार, यानी कि यहां पर हम लोग, अ, अ, जिस आदमी को इंसोम्निया हो गया है, जिसको नींद नहीं आ रही है, वो आदमी को हम लोग क्या देंगे, उस इंसान को हम लोग क्या देंगे, hypnotics देंगे। तो क्या कह रहा है, अ ड्रग that induces और मेंटेन स्लीप, जो इंड्यूस करे, नींद को लेके आए या मेंटेन करे। जब इंसान सो गया ना, कुछ लोग सो जाते हैं, आधे आधे घंटे मुड़ जाते हैं, उठने नहीं देगा, उसे मेंटेन करके रखेगा। Similar to normal arousable sleep, और ये बिल्कुल नॉर्मल होता है, जैसे कि एक नॉर्मल नींद आती है उसी अराउजेबल नींद की तरह होती है ये। This is not to be confuse with hypnosis, इसको हिप्नोसिस से कंफ्यूज नहीं करना है। Meaning a trance like state in which the subject become a passive and highly suggestible, ठीक है ना। हिप्नोसिस में अलग होता है, ट्रांस स्टेट आ जाती है, जग भी रहा है सो भी रहा है ना, ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। हिप्नोटिक में पूरा पूरा सो जाता है आदमी, सुला दिया। क्लियर है बातें? ओके।
कुछ और बातें देख लें। A sedative and hypnotics are CNS depressant, लो इसका फार्माकोलॉजिकल एक्शन यहां पे कवर अप हो गया एक, with somewhat differing time action and dose action relationship, है ना। यहां पर क्या है, टाइम और एक्शन, कितना समय और कब तक, और डोज, कितने डोज का कितना एक्शन होगा, इनका थोड़ा सा डिफरेंस रहता है। बाद बाकी दोनों के दोनों क्या है, सीएनएस डिप्रेसेंट होते हैं, दोनों में केवल थोड़ा सा टाइम और एक्शन का फर्क पड़ेगा। डोज विद क्विकर ऑनसेट, जिसका असर बहुत जल्दी होता है, शॉर्टर ड्यूरेशन और जिनका टाइम ड्यूरेशन कम होता है, and steeper dose response curve, dose response curve एकदम से उठा हुआ आएगा, आर प्रिफर्ड एज hypnotics, यानी कि सुलाने के काम में आ जाएगा, फटाक से एकदम से असर करेगा, आदमी सो गया। वाइल मोर स्लोली एक्टिंग, जो धीमा काम करेंगे, विद फ्लैटर डोज रिस्पॉन्स, एक फ्लैटर डोज, सोएगा नहीं बट सारी चीजें दिमाग में क्या होती है, शांत हो जाएंगी। Curve are employed as a sedative, however there is a considerable overlap, तब भी क्या है, ओवरलैपिंग हो जाती है, ठीक है। एक ही दवा हिप्नोटिक की तरह काम आ रही है, वही दवा Sedative की तरह भी काम करती है। A hypnotic at lower dose may act as sedative, hypnotic को ही छोटी डोज में हम लोग Sedative की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, कहीं ना कहीं ओवरलैपिंग हो जाती है, लेकिन एक क्लियर कट डिफरेंस तुम लोगों को दिमाग में रखना है। क्लियर है। अब फिर वही बात आती है किसकी, क्लासिफिकेशन की। अब देखो यहाँ पर बड़ा आसान है, बेंजोडाइजेपिन्स पीछे जो हमारा लास्ट लेक्चर था हमने उसमें ही पढ़ा था। तो बेंजोडाइजेपिन्स में कई सारी कैटेगरी है हमारे पास, बात को समझते हैं। Hypnotics, palm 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 palm, ये पाम नहीं है, पाम पाम, ठीक है, डाइजीपाम, फ्लोरिजीपाम, नाइट्रोजीपाम, अल्प्राजोलम, ये तो बड़ा कॉमन, जो लोग मेडिकल स्टोर पर बैठते होंगे उन लोगों को पता होगा ये बात। लोराजीपाम, ठीक है, देन अगेन एंटी एंजाइटी में भी आ गया डाइजीपाम, देखो दोनों में आ गया डाइजीपाम, ठीक है, क्लोरडाइजेपॉक्साइड, ऑक्साजीपाम, पाम पाम पाम, जितना भी पाम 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 है, ठीक है, वो सब क्या है, हमको शांत करती है एक तरह से, लोग इसका नशे के लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। नाइट्राजीपाम, ठीक है ना, लोग नशा करते हैं। अल्प्राजोलम नींद की गोली होती है, लोग खा लेते हैं, उससे क्या होता है फिर जिन लोगों को नींद, मतलब है ना, जैसे कि क्या hypnotics है, ये नींद आना नहीं चाहिए, लेकिन कुछ लोग बहुत बड़े वाले नशेड़ी होते हैं तो खा लेंगे तो नींद तो नहीं आती उनको, लेकिन झूमते रहते हैं वो लोग। इसीलिए सारी क्या है दवाइयाँ वैसी हैं, इनका रिकॉर्ड रखना पड़ता है। एंटी कन्वल्सेंट, क्लोनाजीपाम, पाम पाम पाम, तो ठीक है ना। बेंजोडाइजेपिन्स में हिप्नोटिक, एंटी एंजाइटी और एंटी कन्वल्सेंट आया था यहाँ पर। देन नॉन बेंजोडाइजेपिन और अदर hypnotics, जोप्लिक्लोन, एसजोपिक्लोन, जोल्पिडेम, ये बड़ा चलता है आजकल जोल्पिडेम, ठीक है ना, जेलिप्लोन और एटिजोलम, ये भी आजकल ड्रग बड़ी चल रही है, ठीक है। दो कॉमन याद कर लोगे, ये ड्रग आजकल मार्केट में काफी अवेलेबल है, मतलब डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है। मुझे इसलिए पता है क्योंकि हमारे घर में जो थोड़े बूढ़े लोग हैं, ठीक है ना, उनको दिक्कत होती है तो ये चीज़ें आती हैं, तो इसलिए मेरे को इस बारे में पता है।
ट्राइक्लोफ्लोस, मेलाटोनिन, रेमेंट, ठीक है। तो नाम है यहाँ पर, मैंने क्या कहा, इस तरह से नाम याद कर लेंगे। देन एक कैटेगरी बेंजोडाइजेपिन की आती है, एक आती है बार्बिट्यूरेट्स की। किसकी आती है? Barbiturates. Barbiturate long acting, short acting और अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग, ठीक है ना। थायोपेंटोन, ब्यूटाबार्बिटोन और फिनोबार्बिटोन, तो ये कॉमन से हैं, बस ये दो तीन याद कर लोगे काम हो जाएगा। तो ये अपना क्लासिफिकेशन था, मैंने हमेशा बताया क्लासिफिकेशन कैसे करना है, स्टेप बाय स्टेप में याद करोगे। पहले तो मार्क करोगे एक, दो, तीन और चार, चार कैटेगरी, चारों कैटेगरी में फिर अदर फर्दर कैटेगरीज है। ये तो बहुत आसान हो गया, लॉन्ग, शॉर्ट और अल्ट्रा शॉर्ट, ठीक है ना। तो बेंजोडाइजेपिन, नॉन बेंजोडाइजेपिन, तो इस तरीके से हिप्नोटिक एंटी एंजाइटी, तो कहीं ना कहीं हम लोग इस कैटेगरी में हम लोग बात करने वाले हैं Sedative और हिप्नोटिक ड्रग्स के बारे में। तो ये क्लासिफिकेशन हमको क्या कर लेना है, धीरे धीरे याद होता है, एकदम से याद नहीं करना है। क्लियर है? ओके, फार्माकोलॉजिकल एक्शन, यहां बड़ा छोटा सा काम हो गया। सीएनएस डिप्रेसेंट है, barbiturates produce dose dependent effect. Barbiturate है ना, हम लोग कैसी डोज ले रहे हैं उसके ऊपर इफेक्ट पड़ेगा। तो छोटी डोज लेंगे तो सेडेशन होगा, थोड़ी ज्यादा डोज लेंगे स्लीप आ जाएगा, और ज्यादा डोज ले लेंगे एनेस्थीसिया हो जाएगा, और ज्यादा डोज ले लेंगे तो कोमा में चले जाएंगे, ठीक है ना। तो डोज डिपेंडेंट है ये, इनका इफेक्ट क्या है, डोज डिपेंडेंट। अब देखो यहाँ पे फार्माकोलॉजिकल एक्शन क्या है, सीएनएस डिप्रेसेंट होना है, ठीक है। <clears throat> और सुनो, नींद आ जाएगी। At relatively higher dose barbiturate, barbiturate depresses respiration, कुछ ज्यादा हाई डोज पे लेंगे तो रेस्पिरेशन डिप्रेस होती है, बीपी लो करेगा और decrease cardiac contractility and heart rate, है ना। थोड़ी सी हाई डोज में बार्बिट्यूरेट ये सारे इफेक्ट करता है, ठीक है। अब बेंजोडाइजेपिन से दोनों ही कॉमन है, इसका बात कर लें यार, सिलेक्टिव सीएनएस डिप्रेसेंट है, सिलेक्टिव कुछ खास खास पार्ट्स के जो है दिमाग के उनको ही डिप्रेस करता है, विच प्रोड्यूस सेडेशन, ये सेडेशन प्रोड्यूस करता है, रिलीफ एंजाइटी, चिंता मुक्त कर देगा, फैसिलिटेट स्लीप, नींद भी लेके आता है, सप्रेस सीजर, जो दौरे वगैरह पड़ते हैं वो भी हमारे कम कर देगा, एंड रिड्यूस मसल टोन, और यहां पे कर देंगे ये वहीं पर ही है, एंड रिड्यूस मसल टोन, जो हमारे मसल में ऐठन वगैरह होती है या बहुत ज्यादा अकड़न सी होती है उसे कम कर देते हैं। Only on IV injection of benzodiazepine the BP fall and cardiac contractility decrease. केवल जब बेंजोडाइजेपिन का आईवी देंगे तो ही क्या होगा, बीपी फॉल करेगा और कार्डियक कॉन्ट्रैक्टिलिटी डिक्रीज करती है। तो हम सिंपल लिख सकते हैं कि हाँ ये भी बीपी को डिक्रीज करता है। इसका इफेक्ट तो देखना है, कम या ज्यादा, डोज कम दे रहे हैं ज्यादा दे रहे हैं, क्या फर्क पड़ता है, हमारी बॉडी पे क्या असर आ रहा है, बीपी डिक्रीज कर रहा है, तो डायरेक्ट लिख सकते हैं इसको हम लोग। Other CNS action of benzodiazepines, दूसरे सीएनएस एक्शन हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे क्या इफेक्ट डाल रहा है, एंटी एंजाइटी है, ये चिंता मुक्त कर देगा, एंजाइटी चिंता होती है, नींद लेके आएगा, मसल रिलैक्स करता है, एंटी कन्वल्जेंट जो हाथ पैर फड़कते हैं उनको कम करेगा, डिक्रीज नॉक्टर्नल गैस्ट्रिक सिक्रेशन, लोगों को कई लोगों को रात में बहुत ज्यादा गैस्ट्रिक सिक्रेशन होता है ना, गैस बनती है, वो भी क्या करता है, कम कर देता है। तो काफी सारे फार्माकोलॉजिकल एक्शन है, याद कर सकते हो, डोज मर्जी है तुम्हारी, कोई चार पांच अपने याद कर लेना, ठीक है ना। डायजेपाम है। अब देखो ज्यादातर क्या है ये दवाइयां, <clears throat> जैसे यहां पे मैंने लिखा नहीं है, बहुत कम रेयर है जो Sedative की तरह इस्तेमाल करेंगे, वो तो हम दिन में दो बार दे सकते हैं बीडी, अदरवाइज ओडी और बेड टाइम, है ना, दिन में एक बार और सोते समय जनरली दी जाएगी, क्योंकि सबकी क्या, सबकी सब क्या है, जो hypnotics होगी वो तो भैया रात को ही दी जाएगी ना सोते वक्त, दिन में थोड़ा सुलाना इंसान को, लेकिन हाँ कई बार दिक्कत ज्यादा है तो दिन में भी दी जाती है। बट जनरली क्या है, एक जनरल कॉमन याद रख सकते हो कि बीडी लिख सकते हो या ओडी, ओडी के साथ बेड टाइम लिख दो तो तुम्हारा डोज कवर अप हो जाएगा, ठीक है ना। जैसे लिख दिया वन से two M G tablet OD bed time, खत्म कहानी, डोज होगी तुम्हारे पास, ठीक है ना। तो कोई भी जो तुम्हारी मनपसंद है, चार पांच नाइट्राजीपाम, लोराजीपाम, अल्प्राजोलम, अल्प्राजोलम बड़ा कॉमन है, ठीक है ना, ये लिख सकते हो कोई भी चार पांच, मैंने काफी सारी यहाँ लिख दी है, जो तुमको पसंद हो उनको लिखो, याद करो, ठीक है। यहाँ पे कोई समझाने जैसा कुछ नहीं है, बाद बाकी सारी चीजें पता ही है, पुराने लेक्चर से अब समझ में तो आता होगा ना। जैसे क्या लिखा हुआ, ट्रोकोफोलोस अडल्ट वन से two gram at bed time, child पांच से दस साल दो सौ से ढाई सौ एम जी, ये ग्राम, ठीक है ना, मिलीग्राम पंद्रह से पच्चीस मिलीग्राम पर केजी, ठीक है ना। तो ये क्या है हमारे पास, डोज है। आगे आते हैं इंडिकेशन। तो इंडिकेशन कब कब हम इसका इस्तेमाल करेंगे, जाहिर सी बात है चिंता होगी बहुत ज्यादा, नींद नहीं आएगी, है ना, दो ही चीजें तो रह गई। Hypnotics नींद लाने के लिए, क्रोनिक इंसोम्निया, क्रोनिक इंसोम्निया होता है किसी को तीन हफ्ते से ज्यादा हो गया नींद ही नहीं आती है, एक घंटा सोया रात में बस फिर नींद गायब। The patient may have personality disorder, ऐसे लोगों में जब पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होता है, but often there is no specific stress factor, इनमें कोई स्ट्रेस नहीं है, कोई चिंता इंता कुछ नहीं है, लेकिन बस नींद नहीं आ रही है। लेकिन जब लंबे समय तक इंसान सोएगा नहीं तो दिक्कत आ सकती है ना। शॉर्ट टर्म इंसोम्निया होता है, तीस, तीन दिन से लेकर इक्कीस दिन तक दिन हो गए हो। कई बार इमोशनल प्रॉब्लम होता है, ऑक्यूपेशनल स्ट्रेस में आ गया है, काम धंधा सही नहीं चल रहा है, फिजिकल इलनेस है, बीमार रहता है जिसकी वजह से नींद नहीं आ रही है, या कुछ और कॉज है जिनकी वजह से तीन दिन से इक्कीस दिन हो गए, तो ये हो गया short term insomnia. Transient insomnia एक से तीन दिन, ये कब होता है? Due to alteration in circumstances of sleep, हमारा स्लीप डिसऑर्डर बिगड़ा हुआ है, ठीक है ना, जैसे कि मेरा बिगड़ा हुआ है, <laughs> ठीक है, मैं रात को चार चार पाँच बजे तक जगता हूँ, दिन में सोता हूँ, कब जग रहा हूँ कब सो रहा हूँ कुछ पता नहीं होता है, ठीक है, तुम लोग ऐसा मत करना। Then unusual noise, कई बार ऐसी जगह घर होता है कि शोर शराबा आ रहा है, या आप सफर करके कहीं गए हो किसी के रिश्तेदार के यहाँ, वहां शोर शराबा चल रहा है। एंड ओवरनाइट ट्रेन, पूरी रात ट्रेन में जागना, सोना पड़ा, सो नहीं पाए सही से। न्यू प्लेस, नई जगह है, unusual pattern of work, work का पैटर्न सही नहीं है, कभी शिफ्ट रात में लग रही है कभी दिन में लग रही है, ठीक है ना। Intercontinental travel, jet lag, jet lag क्या होता है, आप यहां से सफर किया आपने <coughs> दोपहर में तीन चार बजे बैठे, अब तीन चार बजे के बाद जब शाम को आठ नौ बजना था तो आपको सोना था, लेकिन आप दूसरी कंट्री जहां पहुंचे वहां सवेरा हो रहा था, तो इधर भी आप जगते रहे, उधर भी आप जग रहे हैं, तो नींद पूरी नहीं हो पाई। जब लौटे तो उधर पे तो क्या था, शाम थी, लेकिन जब यहाँ आए तो यहाँ फिर दिन हो गया, तो that is called jet lag, ठीक है ना। इधर से चले, उधर सोचा था सोने को मिलेगा, तो उधर क्या था, दिन था, तो दिन में तो ऑफिस का काम करना पड़ेगा। That is called jet lag. As anxiolytic and for day time sedation, दिन के समय सेडेशन के लिए और एंजियोलाइटिक चिंता के लिए, तो बड़ा कॉमन है। Sedative एंड hypnotics को बस समझ लेना है, बाद आगे उसके अंदर की बातें बहुत आराम से लिख सकते हो। अब कॉन्ट्रा इंडिकेशन, अच्छा अभी कुछ और भी है हमारे पास इंडिकेशंस में। एंटी कन्वर्जेंट की तरह इस्तेमाल होता है, specially emergency of control of status epileptic, epilepticus, ठीक है ना, फेब्राइल कॉन्वल्सन्स और टिटनस, ये सब जो वो कंडीशंस है कन्वल्सन्स की, जहां पर हम उसका इस्तेमाल करते हैं। As centrally acting muscle relaxant, दिमाग के, दिमाग के थ्रू हम लोग मसल्स को रिलैक्स करवा रहे हैं, ठीक है। मसल स्पेस जो हाथ पैरों में फड़कन सी मचती है। फॉर प्री एनेस्थेटिक मेडिकेशन, हमको जब एनेस्थीसिया देना होता है उससे पहले हम इसका इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि आदमी क्या हो जाए, उसका दिमाग शांत हो जाए। Alcohol withdrawal in dependent subject, जो अल्कोहल के ऊपर पूरी तरह डिपेंड हो गए हैं, जब अल्कोहल उनको छुड़वाते हैं तो उनको दिक्कत आती है थोड़ी सी, उस केस में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। Contraindication with a known hypersensitivity to a sedative और hypnotics, अगर हाइपर सेंसिटिविटी है, आप, अ, hypnotics या Sedative लेते हो और आपको रिएक्शन सी करती है, खुजली सी हो जाती है। During pregnancy, comatose patient, comatose मतलब जो कोमा में पेशेंट है, patient with severe respiratory problem, जिनको रेस्पिरेशन की दिक्कत है उनमें इस्तेमाल करते हुए हमें सोचना है। Patient with history of drug and alcohol habitual use, जिनको ड्रग्स लेने की या अल्कोहल लेने की आदत है वहां थोड़ा कॉन्ट्राइंडिकेशन रहता है। हार्ट बर्न, गैस जो है ना एसिड निकलता है उससे हार्ट बर्न ऊपर आता है तो हार्ट बर्न सा लगता है। हेपेटिक और रीनल इंपेयरमेंट, जिनकी किडनी में प्रॉब्लम है, लैक्टेटिंग पेशेंट यानी कि जो मदर अपने बच्चे को दूध पिला रही हो, ठीक है ना, इन सब जगहों पर थोड़ा सा कॉन्ट्राइंडिकेशन रहता है, मतलब सावधानी से इस्तेमाल करना या फिर हम इस्तेमाल तो करना चाहते हैं बट इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। क्लियर है? ठीक है, तो ये था हमारा आज का लेक्चर। इस लेक्चर में हमने Sedative और hypnotics के बारे में सीखा है और काफी सारी चीज बातें और जानी हम लोगों ने। तो ठीक है, चैप्टर ग्यारह लेक्चर आसान था। तो करना क्या है, एक ही काम करना है, पढ़ना है और रिवाइज करना है। बाद बाकी कोई हेल्प चाहिए तो ये अपना ऐप है, ये मेरा नंबर है, किसी भी टाइप की हेल्प हो तो मुझे कॉल करें और रिवाइज करते रहें। All the best.